कि प्लाज्मा क्लस्टरी आपको कैसे पता लगेगा कि अ प्लाज्म लूस्त मैं ऑक में इंदर कम हो werde मझें पंगे में धूल चिपकते हैं इप्फिर डीवार में खूल चिपकते यह जो है छे आठ महीने के बाद आपको दिखेगा कि वो पंक्रे में धूल कम-चिपके हैं मुकाबले पिछले साल के ऐसा नहीं है कि धूल नहीं चिपकेंगे लेकिन पिछले साल के मुकाबले एक बार साफ करके एयरe-perifler लगा दिजिए साफ कर दिजिए छे महिने में जितने धूल चिपकने चाहिए उससे कम चिपकेंगे दिवार साफ कर दीजिए जितने धूल धूल में दूल पर चिपकते थे यह बहुत अच्छा क्वेस्टिन है यह मैं बताने वाला था मैं मिस कर दें कि मैं आपको बताना के कैसे आपको फर्क नजर आएक किस किस एर फिरिफार लगाने के बाद देखिए हमें इमीडियेट कोई रिजर्ट नहीं मिलेगा यह एक पौदा की तरह है पौदा आप लगाते हैं अगले दिल फल देता है यह पौदा लगाने की तरह है कि पौदा आपकी कैटेगरी धीरे-धीरे रिजल्ट आएगा वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा ठीक है जैसे मैं आपको बोला कि सफोकेशन जो है आपको 24 गंटे के अंदर आपको मैसूस होगा कि रूप के अंदर हलका बन है लेकिन स्टैटिक चार्ट से जो चेंजेज है वह आ प्रिंट से हो जैसे फर्मीचर से और पॉलिश से हो या चाहे पॉस्कुटो रिपलेंट से हो कहीं से भी केमिकल हर जगा है थोड़ी देर पहले जब हमने शुरू किया था किसी ने कहा था कि पहले टोईलेट और किचन जो है बार-बार होते थे आज जो है हमारे घर के खाना पक रहा है घुस्का केमिकल टॉयलेट में एक्जास्ट में कोई भी नहीं लगाता है तो यह सारी चीज़ें हम यह देखने की कोशिश करते हैं कि शार्प का जो एर प्रिफार है वो किस तरीके से उस स्मेल को खतम करता है ठीक है हम केमिकल सारे केमिकल को एक एक करके नहीं सकते हम यह देख सकते हैं के ओबर आल तीन चारके केमिकल को किस तरीके से यह निकालता है किसे सर्फ्मेल से पहला जो स्मेल है वह सिग्रेट इसेuito को करेंगे कि स्मेल को या किसे को एर प्रिफार शार्प का कैसे निकालता है एक मॉलेंटिये ये टुबैकव जो है हम इनके हाथ में दे देगे हाथ में देने के बाद आप दोनों हाथ को ऐसे मल लिजे तो इसमें क्या होगा कि तोनों हाथ में स्मेल बराबर आ जाएगा ठीक है रैइंट स्मेल बराबर है जाड़ लीजे तोड़ा अब एक हाथ को जो रहा है एक हाथ को अॉपर रखे एक हाथ को पीछे इसमें हमें तीन चीजों का पता लगता है इस देमों से आप ध्यान से सुनिए पहली चीज ये के प्लाजम क्लम क्लेस्टर मेशीन के बाहर निकल के काम गरता है। प्लाजमा क्लस्टर सरफेस के ऊपर से भी चीजों को खतम कर देता है अब आप देखिए स्मेल जो है कम हो या होगा अगर यह 10 है तो वो कितना है अगरे लें हैं में किया एक आप देख में कि स्मेल आप किसी पीर फिर्षाियर को कैसे घाप कर देख विर्षा पीसे कर दीजों करें और एक अपर थोड़ा सा और रहा हम उपर क्यों रखना है ताके इसको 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 अचैनल Y रिजल्ट देख सके ठीक उसी तरीके से पूरे घंबरे में फैल के चीजों को खताब, वो तीन चीज़े बताइए, क्यों मैं आपको बता रहे हैं, नहीं, तीन चीज़े बताइए, पहले क्या था, क्या काम करता है, प्लाजमा क्लस्टर, प्लाजमा क्लस्टर, जो इसमें स्वाहत एसमेल था, उस पहरा तो यह समेल को ख़द्म करता है, जो अपने घर पर डेमों किस तरह के सिप्टिय थे, यह दिवाली के दिन में वहारे गए देंटिंग प्रेंटिंग अकांट चाहरा था, और उसमें सोफा से बगारा सारे चित, तो होता क्या है कि पेंट करने के बाद जिस रूम में कि आता है किए सब्के बूरा सही रहते है, तो सर्वर्थ फैले भी लिपनाश चुगे थे, यह इनका विडियो हम देखे थे, कि यह जो है, सरफेस से मतलब लीटलाइट कर देता है, और करता कょा है कि हवा बाहर, बाहर क्योंड ऑप उसके बाद अबढल प्रण नहीं करता ह करने के बाद चला दिया चलाने के बाद सवेरे जब हम उस रूम में जाते हैं उस सोफा से बढ़ते हैं तो मुझे ये करवाये ही नहीं हुए तो यह एर पीविफायर का ही कमाल था सब करते हैं हमारे मतलब यह बात्रूम में जो आतिक बगएरा होता है सब यह काफी मतलब महाक देता है यह सब अब जहां सब करने चीए नहीं शोरे तो हम थेक है छोर नहीं ही देना यह तो करना जूँअ लगते हैं और उसकेवाज है लिए रहा है कर्को सब्सक्राइब बता रहा है उसका पूफ है इन तीन ido चीजह हो अपने कम्यूड को तो अपने केच्प करें एक को तो में नुबसानगें तो उसका solution क्या है कि एर्वेर से static charge खतम हो सकता है शार्प के एर्वेर से फिर उसका proof यह है कि डमो यह तीन चीज अपने communication में एड़ कर देंगे केमिकल केमिकल से क्या निक्सान हो रहा है हमारे airway inflammation हो रहा है problem solution group यह तीन चीज को अपने communication में इंक्लूड़ देंदा होता है toilet का smell toilet के smell में क्या होता है ammonia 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 और कहां होता है और कहां होता है urine में होता है और कहां होता है ammonia हम और आ ठयज़े होता है just a cigarette में ammonia होता है cigarette में ammonia होता है पसीने की बद dizzy में ammonia होता है हुम क्या कर रहे है कि ammonia को शारक किस तरीके से neutralize करता है हम देखने कि को सब्सक्र survived ammonia फिक है ammonia जो है यह अपामी की तरह है है यह कैसे पतला रगीग मेंजुम इसे कर रहा Based केमेरा भी तो ऐमोनिया को मैं आप जो है इसमें डालूगा मील तो कैमेरा में पता नहीं लगेगा न कि यह मुहनी अदर भी जब कर देख है कि अब एक हमारे पास एक पी एच सलूशन है जो डालने से एमोनिया इसमें पिएस स्लिशन मैंने पुला दिया थिक है एक है ऑला चेंज हो गया यह मेरे पास कलर चार्ड भी है फिए चार्ड इस चार्ड से पता लगेगा कि यह बेसिक हो गया है ऑई ठीक है मैच कर गया दो में नहीं आ चैना कम से कब कश्कांअ घंड कम से पता लगेगा कि जो रहा है हमने क्या हो लाइस में इससे पता हैं 67 कर दो नहीं है इनका फिर रिदीज उनका अंक قई अ अब हम क्या करेंगे अब एमोनिया को तोनों पेपर पे हम डालने के बाद वो पेपर डालने के बाद वो कलर जो है उसी में ट्रैंसपर हो जाएगा को रहा है उसी में ट्रैंसपर हो गया तोनों पेपर में बरबर आपर ईंदर क्याएगज तोनों पेपर में वरबर रफाने को थीजा तॅधे है एक को अलगा रख रहें ठीक्या और एक को न अब आप देखिये, हमने तीन चीज बोला था आपको अब आप सब मिलके एक बार बोलिए, पहला पॉइंट क्या था, दूसरा की पॉइंट क्या था, तीसरा पॉइंट क्या था, तीनों चीजों को आपने देख लिया, यहां, यहां, देख लिया, यहां, देख लिया, यहां एक घुकिए रहे एक दम प्रूफ हो गया आप कैमिरा में भी प्रूफ हो गया कि प्लाज्मा क्लस्टर और हम सामने क्यों दिखा रहे हैं इसके पास लाके कि इमेडिये रिजल पता लगे रहे है यह एए इस प्रॉभना दे जा मैं अ तो नहीं अ इनका खोल दीजिए आपके, यह है डिफरेंस, यह है फ्लाइगां तरसे, नहीं आप नहीं सुखाँगा, आप है, वैसे ही एक पर्ष को आपको, फर्ष से मैक्सिमम दो दील फिन उपर, मैक्सिमम, फर्ष के लगाईगे तो बेटर, एक किसे दी करना पर जूब होता है, एक लगा सकते हैं लेकिन फिरा वॉल्यूम ओफ एर आपका जादा हो जाए, तो आप उसको देखे, एक चीज और मैं डिस्कस करना भूल गया था, जब मैं आपको बता रहा था कि लगाना कहां पर है, हमने ये तो डिस्कस कर लिया था कि एर पिरिफाय किस तरीके से मदद करता है, ग्यार आजार में से पांच हजार लिटर को आपको प्यूरिफाय करन प्यूरिफाय करने जाएं कि आपके सामने बहुत बड़ी ओपरिफिट पर ये काम चाहिए, अगर आपकी सीटिंग आइट नौदर स्पिट अच्छा काम करें, दो सो बीस्क्वार फिट तो है, लेकिन जो जिस तरीके से पुलूशन जादा हो रहा है, उसमें छोटे एरिय कि आपको कमरे में ऐसी जबा लगाना है, जहां से आप पूरे कमरे से इसको आफ देख सकते हैं, पूरे कमरे से ये दिखाई देने ज़िए, छूपा के नहीं रठना है रहा है, जब आप विंटिलेसन करें, चार घंटा मैंने बूला विंटिलेसन करें, उस दौरा ना कर दिंगे भाती समय पूरह चले एक ही कम्रे में चलेगा ऐसा नहीं के तुप है कम्रे में रात कोई आपको आपका इप्जेप पांच हाजार को प्योरिफाई करना है वो पांच हजर आप कहां ले रहे हैं बेड्रूम के उस बेड्रूम की हवा को पूरी तरीके से प्यूरिफाई करना है और मैंने क्या बोला कि यह कोई टू मिनेट नूडल नहीं है लगा के रखेंगे तो धीरे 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 रेसल्क लागा इसका प्रभाव जो है क्या आप लाप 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 होगा लेकिन आप एक बात सोचिए कि बेड्रूम में जितने इंफेक्शन्स वाइरस होते हैं हॉस्पिटल में उसका कितना गुना होता है कम से कम पचास साथ गुना जादा होगा हॉस्पिटल में तो यह जो है तो सो बीस स्क्वरबिट पर तो काम करेगा नहीं कि बेड्रूम में जितना फंगस या बैक्टरिया वाइरस है हॉस्पिटल में कितना गुना जादा है जितना इंफेक्शन जादा होगा उतनी आपको यह छोटे एरिया के लिए देना पूड़े है तो मतलब यह एक बेड्रूम के हिसाब से 220 स्क्वार फिट है जैसे आप इसको डॉक्टर्स के रूम में लगाएंगे तो यह 500 स्क्वार फिट मानके चलना पर आज बैसे प्लूशन आजकल जादा है तो आपको जितने चोटी अरिया में लगाएंगे उतनी जल्दी आपको एफिक्टिवनेस का बता है अगर आप अस्पिटल में लगाएंगे तो आपको 50 स्क्वार फिट मानके चलना पड़ेंगे अगर कोई डॉक्टर्स रूम है वहाँ 100 स्क्वार फिट मानके चलना पड़ेंगे पैफोलोजी लाब में भी तो इंफेक्शन बहुत जादा होता है तो पुरे दिन वहीं चेक करते हैं इंफेक्शन ही अल्टरसाउंट में ठीक है अल्टरसाउंट डेर सोश्क्राइब लेकिन पैफोलोजी लाब ओटी आई-सी वहाँ पे आपको 50-100 स्क्वार फिट मानके इंफेक्शन बेटरूम में कित्रा और पैतलोजी लाब में कितना जाते हैं जित्रा गुना है उतना ही चोटा है अब हम आते हैं कैटेगरी वान के लिए कैटेगरी वान के लिए हमारे पास इस इस फिल्ट्रेशन सिस्टम है और दूसरी तरफ यह ट्राब चीज़े अरे मतलब हवा जब आरी है तो इसके अंदर यह तहीं साधी चीज रुक जाएंगी आपको मैंने क्या बताया है कि इसके फार्टिकल के साइज मिनिमुम कितना होता है तो यह 0.3 माइक्रों तरके पार्टिकल्स को रोख सकता है यह जितने भी पार्टिकल्स है यह जितने भी चीज़े पैक्टरिया फांडस यह 0.3 से छोटे होते हैं तो इसमें रुकेंगे नहीं इसके अंदर से निकल जाएं तो उसके लिए शार्प में प्लाजनो क्लस्टर द है हर ब्रेंड के पास यह फिल्टर ही एक किसी के पास नहीं है लेकिन यह वाला मिशह सबके पास कैसे पता लगेगा की शार्प का यह हुपा का मतलब हाई एफिशेंसी पार्टिकल है यह कैसे बता लगे जाए यह बेटर दो तरीके एक है इसका कितना लिंक विट और थिक्नीज मतलब कितने फोल्ड है सर्फेस एरिया कितना है कि फुलने के बाद कितना लंबर है कि बीस हजार प्रोडेक्ट प्राइस दोसो स्क्वार फिट एरिया शार्प का जो सर्फेस एरिया है फिल्टर का सबसे हाईस्ट है आपको बीस हजार रुपए में इतना बड़ा नहीं मिलेगा यह चैलेंज दूसरा कि एक घंटे में कितनी बार साफ करते हैं एक सोती स्क्वा प्लाजम यह सबसे लेकिन यह एक साइकल यह मिलें गंदे में पांट शाइकले एक सबसे सबसे इसको मैंने में एक Snick आपको ऐसे जाड़ देना है और हो सके तो जिस दिन कड़ी दूप हो उस दिन आपको दूप में रख देना है करी कि एपड़े हम स्वखाते हैं थो कपड़े की profi सिफ गण कर कर या वाला जर सब्सक्राइब इसको आप दो सकते हैं जो आपने थोड़ी दर पहले इसी वाला देखा था फिल्टर यह उसी की तरह है इसको आप वाश कर सकते हैं तो जिस वाद आप वगर वेंटिलेशन कर रहा है तो आपका प्यूरिफयर बंध है उस दौरन आप इसको दो दीजिए इसको महिने में एक पर आप दो सकते हैं और महिने में एक बार उतने ही सवाए तीन-चार घंटे के लिए आप इसको दूप में रखते हैं महिने में दो महिने में जब आपको टैम मिले ऐसा कोई जरूरी नहीं है जब भी आप सोचे कहां एक और बहुत एहन पॉइंट आपको इस फिल्टर का लाइक है इसका लाइफ है दो साल अगर आप इसको नॉर्मल बेड्रूम में लगाते हैं फिर उसी तरीके से आगर आप इसको आप फिल्टर में लगाए तो इसकी फिल्टर ले एक साल हो जाएगा या वो सकता है छे महीन वह बदल नपड़ेगा डिपन करेगा कि कि इतना क इसका प्राइज इसी हफ्ते के अंदर हो जाएगा इसका रिप्लेश्मेंट फिल्टर का कॉस्ट अगर आप इसको देखें तो यह फिल्टर का कॉस्ट कुछ भी नहीं है जितना पैसा हम पानी में कर्च करते हैं आज 4 लिटर के लिए 11,000 लिटर के लिए इसका कॉस्ट कुछ नचे बराबरा हो आप न शोचिए दो बर आपको फिल्टर बदलने ने तो विश्मना चाहर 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 आठ हएज़ थी सब्सक्रणदे कि से अटी सब्सक्राइब मतलब सॉब्सालमें 58 सो अब टा से साल का का था upाग एक सी शहां Coast बदा है पाननननननननन पतना ह कर्या दोसेंश बतना थे सकदता हुआ सकने तनमननननने पते लिफैद कि ट्रहीं बसेता् वाय। पाननननननन थे गतने पतने हैं दर नहीं सुइन कंगियों। आज सुबह पटना में कैसा मौसम था धूप नहीं दिखाई देख रहा था रात को जो है उस पढ़ते हैं और पूरे रात को जो है घाडिया चलती है बहुत सारे यह और और पूरे दूल मिट्टी तो जब आप शुबह उठते हो आपको धूंद्रापन मैसमस होता है दिखाई ने देता क्यूं रात को और पूरे धूल मिट्टी वह चिपक देख जब तक ना धूप कड़ी हो तब तक वह हटेंगे ने कि यह स्पेशली इस मौसम में रहते हैं उसको बोलते हैं हेज हेज बोलेंगे आज स्मॉक बोल दीजिए तो जब आपके हेज मोड में यह उस सिचुएशन को रिड्यूस कर दें रूम के अंदर से कि रात को जब आप सो रहें तो एक बार हेज आउन करके सो जाइए बाकि वह उसमें एक घंटे के बाद वह नॉर्मल मोड में आपके इसके दो साल की ओंसाइट वारेंटी है और इसकी सर्विस जो है शार्ट डैरेक्ले